चाप्टर शिक्स फ्रीडम मूवमेंट्स 1885 एडी तो 1947 एडी गुज्रा स्टेट बोर्ड आफ स्कूल टेक्सबुक्स तो यह 1885 यह हम थोड़ा सा और पीशे चल जाते हैं चमक उठी संसत तावन में वह तलवार पुरानी थी बुन्देले हर बोलो के मूँ हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वह तो यह चासी वाली रानी थी यह सब हुआ इसके बात में बात और आगे बढ़ी सुराज is my birthright and I will have it एक पंदरा साल का बच्चा को जब जज ने पूछा कि तुम्हारा नाम क्या है तो उसने बोला मेरा नाम आजाद है मेरे पिता का नाम सोतंतरता मेरा घर जेल है साबर मती के संत तुने कर दिया कमाल देती हमें आजादी बिना खड़क बिना ढाल पगड़ी संभाल जटा पगड़ी संभाल ओए सर फरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है देखना है जोर किता बाजुए का तिल में है मेरा रंग दे बसंती चोलाओ मेरा रंग दे बसंती चोलाओ कुट इंडिया चलो दिली तुम मुझे खुन दो मैं तुम्हे आजादी दूँगा ये सब कुछ हुआ उस इंगलांड के लिए उस युनाइट किंग्डम के लिए जिसका दे सन निवर सिट्स अन दे उनाइट किंग्डम उसका उससे भारत ने आजादी ली ये वीडियो पसंद आता है तो आप इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करिये और ताकि सारे की सारे स्टुडेंट्स इसका लाब उठा सके इसका फाइदा उठा सके हमने अभी तक पड़ा है Establishment of British Rule in India The First War of Independence The Social, Economic, Political, Educational Conditions of the 19th Century in India और अब हम पड़ेंगे Origin and Development of Nationalism in India And the National Moments of Freedom Struggle Nationalism क्या होता है Nationalism वो Spirit of Sacrificing है Body, Mind and Wealth for the Nation यानि की तन, मन, धन, देश के उपर नुच्छावर करना Nationalism is the sense of unity, pride for the country देश के लिए एक्ता और देश के लिए प्रतिष्ठा People living in certain parts of the world जो geographically एक दूसरे को से मिल सकते हैं जो geography एक दूसरे को identify कर सकते हैं उनकी heritage एक है, उनका culture एक है cultural similarity है वो अपने आपको emotionally express करके एक जैसे है और ये सब unity कहां से आई ये unity कहीं न कहीं हमारे Britishers नहीं हमारे को देथी जो उन्होंने हमारे उपर अत्याचार किये उसी के वज़े से आई अगर देखा जाए तो India was always a diverse country हर चीज में अलग है कित्ती diversity है इंडिया में religion ले लो Hindu, Sikh, Christian, Buddhist, Jain, Muslim caste ले लो Brahmin, Kshatri, Vais, Shudra Creed, Language असामी, गुजराती, पंजाबी, मराथी, बंगाली, मल्यालम, तेल्गू, टमिल, कन्नड region ले लो North, South, East, West Aryan, Dravidian कोई जाट, कोई भूमियार, कोई चौदरी, कोई ठाकोर, कोई कुछ, कोई कुछ अरे diversity ढूनते जो मिलती चाहेगी लेकिन, जिससे भी कठे कैसे हुए अंग्रेजों ने एक uniform law लाया administration करने के लिए इंडिया के उपर administration करने के लिए uniform law लेके आए वो law ने कहीं न कहीं इंडियन्स को इकठे कर दिया फिर the policy of economic exploitation आया unemployment fell collapsing of industries हुआ artisans जो काश्टकार थे जो artist थे जो बढ़ाई कुमार यह सब जित्ते भी जो भी इंडिया में चीज बनती थी जैसे पटॉला साड़ी जैसे सिल्क की साड़ी काजीवरम यह सब लोग unemployment हो गए इनके रोजगार मरे गए economic dissatisfaction of the farmers सब के साथ injustice हुई एक के साथ ने ब्रामिन के साथ भी एक शत्री के साथ भी वैश के साथ भी हुई हिंदू, मुस्लिम, सिख सब के साथ हुई पंजाबी, गुजराती, मराथी, बंगाली सब के साथ हुई आर्यन के साथ भी, ड्राविडियन के साथ भी, जाट के साथ भी, चौधरी के साथ भी, भूमियार के साथ भी, सब के साथ हुई, तो सब इकठे हुए University and diversity आई, कहीं न कहीं, Britishers नहीं, ये nationalism के seat सोई इंडिया में फिर आया English Education English Education से एक small and powerful class of educated intellectuals सामने आया जिन्होंने Western Education ली, उन्होंने self-governance, independence, best thinkers and leaders कैसे बने, वो सब यहीं से आया उन्होंने medium choose किया, medium literature था, newspapers था, English था, Hindi था, regional languages थी, local languages थी गुजराती में, न्यूस पेपर, मराठी में, टामिल में, बंगॉली में, उर्दू में, पंजाबी में, हर भाशा में, उस-उस प्रांथ के बारे में, न्यूस, उस-उस प्रांथ के बारे में, लोगों को इकठा करा गया और यह सब कुछ हुआ कहीं ना कहीं ब्रिटिशर्स के जो जो उन्होंने इंडिया में करा उसके वज़ से फिर आर्केयालजिकल रिसर्च आई जिसने बताया कि इंडियन टेक्स्ट जिसको बाहर निकाला गया, खोदा गया, अनर्थ किया गया, उसको ट्रासलेट किया गया, उससे पता चला कि इंडिया किता ग्लोरियस पास था इंडिया का और ये सब दुनिया के सामने हो जागर हुआ सब लोगों के मन में एकी प्रेशन आया कि इत्ते महान सब्वेता के इत्ते ग्लोरियस पास के लोगों को कैसे बंदुआ मजदूर कैसे इंसलेव किया गया फिर आया टेलिग्राफ टेलिग्राफ, पोस्टल सिस्टम, रेलवे ये सब आए तो इससे क्या हुआ कम्यूनिकेशन अंड ट्रांस्पोर्ट पीपल सब लोगों के बंगाल, कश्मीर से लेके कन्या कुमारी तक बंगाल से लेके बिहार तक और गुजरात तक सारा इंडिया एक हुआ इंजस्टिस तो सब जगा हो रही थी इंजस्टिस हो रही थी इंडियन के ऊपर बिटिशर्स के द्वारा एक चार्टर्ट जॉब्स निकली लूटियन्स वरनाकुलर प्रेस आक बना फ्रीडम अफ प्रेस कल्चर हुआ इलबर्ट बिल, रिपन्स ट्राजक्शन रिपन्स टाइम ये सब हुआ फिर इंग्लेंड के जो लोग थे उनके ऊपर इंडियन जजज अपना वो पास कर सकता था अपनी जज्जमेंट पास कर सकता था ये बिल भी आया इंग्लेंड ने अपोस किया अपनी मातर भूमी के लिए, अपने देश के लिए, अपने सुराज के लिए लडने के लिए यूनाइटेड हो गए जिसको बाद में कॉंग्रेस कहा गया यह वही कॉंग्रेस है जिसने अज़ादी की लड़ाई में एक महत्वपून योगदान दिया था एक जरुत समझे गई नाशनल इंसिचूट जो एक दिशा निर्धारित करे एक आइडियास के लिए नाशनलिजम के लिए भारतियों की क्या रिप्रेजेंटेशन रहेगी अंग्रेजों के खिलाफ ऐसी बात नहीं है कि कोई चीज नहीं थी पहले कुछ-कुछ और्गनाइजेशन थी पहले भी जैसे कॉलकटा में थी प्रिटिश इंडियन एससियेशन और इंडियन एससियेशन मुंबई में थी बॉम्बे एससियेशन मदरास में थी चिन्नई में मदरास में मदरास नेटिव एससियेशन पुने में पुना पब्लिक एससियेशन एहमदाबाद में गुजरात एससियेशन सवा तो यह जो खे यहाँ पर एक जर्वत मैसूस करी गई एक Mr. A. O. Hume थे जो British government के retired अधिकारी थे उन्होंने कहा कि Indigenation or Discontent of Indians against the Britishers को एक दिशा देनी चाहिए उनको curb करना चाहिए उनको regulate करना चाहिए उनको दबाना चाहिए नहीं तो एक revolt हो जाएगा फिर से जो 1857 जिसको कहा जाता है The First War of Independence उसके जैसा रूप न ले ले तो यह अब हम आते हैं एक specified date पे December 28, 1885 यहाँ पर Gokal Das Tejpal Sanskrit School मुंबई में पहला session हुआ Hindi राष्ट्रमासपा का 72 delegates आए प्रेज़ेंट थे इसके व्योमोष चंद्र व्योमोष चंद्र बैनर जी इसके मुक्य लीडर्स थे दादा साहिब नारो जी दादा भाइ नरो जी, फिरोश शाह मैता, बद्रुदिन, तैयब जी, केटी तेलंगना, गोपाल कृष्ण गोखले, दिन्शा, वचाचा इस तरह के नाम थे फर्स्ट फेज, 1885 से लेके, 1885 से लेके 1905 तक, ये पंद्रा साल का फेज है 1885 तो 1905 यहाँ पे जो है दे हिंदी महाराष्ट्रो मा, दे हिंदी राष्ट्रो मासवा ने डिमांड करे सरकार से पॉलिटिकल राइट्स के लिए, एकनॉमिक, सोशल डेवलेप्मेंट के लिए, एजुकेशनल प्रोग्रस के लिए नतीजा क्या हुआ, दे वर इगनॉर्ट बै दे ब्रिटिश गवर्मेंट, ब्रिटिश गवर्मेंट ने खारिच कर दिया सब कुछ लेकिन इससे जीत क्या हुई, एक स्ट्रॉंग फाउडेशन, एक नीव, एक मजबूत नीव, एक बुनियाद वो दी गई थी, फ्यूचर फ्रीडम स्ट्रॉगल के लिए इन्होंने डिमांड किया, expansion of the legislature, reduction in military expenditure, military expenditure घटाओ, legislature को और ज्यादा बढ़ाओ, taxes घटाओ, relief दो farmers को, जो करजे में डूबे वे, civil services exam, जो है, वो इंडिया में और इंग्लैंड में, लंडन में, इकठे हों, एक ही दिन, simultaneously हो, freedom of expression दो, हमको भी आजादी दो, कि हम भी आजादी से सब कुछ express कर सकें, यह सब क्या कर रहे थे, unfair policies of the government को oppose कर रहे थे, through constitutional, democratic method, discussion, resolution, petition to the voice, kind, soft, modest attitude में, इनको कहा गया, moderators, नरम दल, इन्होंने क्या किया, इन्होंने भी कुछ महत्वपून काम किया है, organize the educated middle class, जो educated middle class था, उसको संगठत किया, prepare करा, national awareness जगाई उनमें, इनके soft रवाईए को देखते हुए, बहुत सा विरोध हुआ, यह क्या करते थे, policy of request and pray, इसको criticize किया गया, radical change in policies आई, कोन लेके आया, बाल, पाल, लाल, वैसे बोला जाता है, लाल, बाल, पाल, यानि कि लाल से होते हैं, लाला लश्पत्राए, बाल से होते हैं, बाल, गंगा, धर, तिलक, पाल से होते हैं, विपिंच, द्रपाल, तो इन्होंने इनका criticism किया, और यह कहला है, radical leaders, यही से गरम दल जो है, उसकी बुनियाद पड़ती है, radical, गरम दल, इन्होंने क्या किया, इन्होंने radical change लाए, जो mild policy थी, Congress की, या Hindi राश्रमा सबा की, उसमें radical changes लाए, उन्होंने अपने आप में believe करने की शमता को उजागर किया, और हमारी power में, believe in our power, जो Indians की power है, उसमें believe करो, government की intentions में मत believe करो, बाल गंगदर तिलक ने बोला, स्वराज is my birthright, and I will have it, स्वराज मेरा जन से ददिकार है, और मैं उसे लेकर रहूंगा, लाल बाल पाल effect, इंडियन यूथ पे नशे की तरह च्छागया, उनको जगा दिया, उनमें चोश भर दिया, aggression भर दिया, confidence भर दिया, इन्होंने ये सब कैसे किया लेकिन, इन्होंने न्यूस पेपर्स के माद्यम से ये सब करा, जैसे बाल गंगदर तिलक ने मराथा अंग्रेजी में, केसरी मराथी में न्यूस पेपर निकाला, लाला लेश्पत राय ने दे पीपल अंग्रेजी में और पंजाबी दूसरा न्यूस पेपर निकाला, लोकल लेंगविज पंजाबी में बिपिंच इंदरपाल ने नियू इंडिया अंग्रेजी में डाला और वन्दे मात्रम उन्होंने बेंगॉली में नियूस पेपर डाला 1905 वोइसरोय करजन पार्टीशन कर देते हैं बेंगॉल का कारण बताया गया? अफकोस इंटेंशन क्या था? डिवाइड रूल लोग को अलग-अलग कर दो फिर रूल करना असान है और कारण बताया उन्होंने कि अड्मिस्ट्रेटिव इस पेंगॉल को दो भाग में बाट के हमाराम से उसको गवर्न कर सकते हैं तो मुवमेंट आईगी बांग-भंग मुवमेंट ये लॉंच करें गई इसमें क्या किया गया? बॉइकॉट किया गया? नाशनल एजुकेशन इंडिजीनिस प्रोपगंडा मतलब जो हमारे एजुकेशन थे जो हमारे न्यूस्पेपर थे जैसे मैंने आपको अभी बताया ये न्यूस्पेपर, नमराथा, फिर केशरी, पंजाबी, दे पीपल, वंदे मातरम, न्यू इंडिया ये सब न्यूस्पेपर और जैसे बहुत सारे और न्यूस्पेपर हर भाशा में इनके थुरू जागरुकता पैदा करी लोगों में, सारे भारतियों में, इकठा किया, एक चुट करा 1911 में, मेजर वॉइस्ट्रॉय जो था, मेजर विक्ट्री आई वॉइस्ट्रॉय ने डिसिजन रिवर्स किया, पार्टिशन और बेंगल नहीं होगा ये भारतिये राष्ट्रिये हिंदी, मतलब हिंदी राष्ट्रिये महासभा की पहली जीत थी, कॉंग्रेस की पहली जीत थी रेवलुशनरी अक्टिविटी इस इन गया ये तो आपने देखे दिया कि लाल बाल पाल के एफिक्ट से जो इनियन यूद था, वो जाग गया था, जाग रुक हो गया था, वो एंथुजियस्टिक था और कॉंफिडेंट भी था, एग्रेसिव भी था तो अब ये यूद जो है, यंग पीपल, ये यूद जो है, यंग पीपल, इन्होंने क्या किया ये सुराज चाते थे हर कीमत पर, वो सैक्रिफाइस करने के लिए तैयार थे सब कुछ, अपने आपको, अपने आपका बलिदान देने के लिए तैयार थे, मुस्कुराते हुए और दूसरों की जान भी लेने के लिए तैयार थे वासुदेव बलवन्थ फाड के रेफलिशनरी आक्टिविटी उसने स्टार्ट करी उसने बैकवर्ड क्लास जो कहते हैं कि पिछड़े वर्क के लोगों को उसने एक जुट किया उसको उन्होंने ट्रेनिंग दी लड़ाई की ट्रेनिंग रेंड एक चीफ प्लेग कमिशनर था जब प्लेग फैला था माराश्चर और मुंबई में तो उसने काफी लोगों को तंग किया था माराश्चर और मुंबई में उसने और उसके आदमियों ने रिंड चीफ कमिशनर जो था उसके आदमियों ने तो उसको मारवाया उसने दामोदर चाफे कर और बालकृष्णा चाफे कर से इन दोनों ने मिलके मारा उसको फिर आते हैं विनायक दामोदर सावर कर इन्होंने शुरू किया मित्र मेला 1900 AD में जो बाद में जाके बना अभिनव भारत इन्होंने एक बुक भी लिखी Indian First War, Indian War of Independence 1857 ये पहली ऐसी पुब्लिकेशन होएगी जो पहली ऐसी बुक होएगी जो पुब्लिश होने से पहले ही बैन हो गई इन्होंने इंडिया में ही नहीं इंडिया के बाहर भी जाके एब्रॉड में भी revolution फैलाया इंडिया का नतीज़ा क्या हुआ? Life imprisonment मतलब अजीवन कारावास कहाँ पर? Cellular Jate काला पानी अन्यमाने निकोबार आइलेंड इंडिया वहाँ पर इनकी हालत खराब हो गए हेल्थ खराब हो गए तो इनको house arrest किया गया इंडिया में फिर आते हैं अनुशिलन अनुशिलन समिती established होई कॉलकटा में इसको establish किया बरिंद्र घोश ने वही इसके मतलब बरिंद्र घोश इसके में लीडर बने बाद में revolutionary ideas, activities revolutionary literature, training ये सब दिये गए कहाँ पर? अनुशिलन समिती में और खुदी राम बोस और प्रफुल चंद्रचाकी इन्होंने revolutionary action करे पेंगॉल में प्लान था magistrate को मारना Kingsford magistrate बॉम फिका गया उसकी वैगन पर लेकिन उसमें magistrate Kingsford नहीं था बलिक advocate Kennedy की बीवी की wife बीवी और उसकी बेटी थी वो दोनों मारे गए खुदी राम बोस was sentenced to death to be hanged to death by neck यानि फासी प्रफुल चंद्रचाकी जो था उसने अपने आपका बलिदान देने की सुची उसने अपने आपको गोली से मार लिया हिंदू मुस्लिम यूनिटी दिखाए गई राम परसाद बिस्मिल और आश्वाक उल्ला खान वैसे बाइद वे ये वीर सावरकर की फोटो है ये खुदी राम बोस की है राम परसाद बिस्मिल जिसकी हम अभी बात कर रहे हैं उसकी ये फोटो है और आश्वाक उल्ला खान की ये फोटो है तो हिंदू मुस्लिम यूनिटी दिखाएगे राम परसाद बिस्मिल और आश्वाक उल्ला खान के द्वारा इन्होंने काकोरी ट्रेन रॉबरी प्लान करी इंग्लिश ट्रेजरी इंग्लिश खजाने को अंग्रेजों के खजाने को लूटना था क्यों लूटना था पैसे की ज़र्वत थी रेवलुशनरी आक्टिविटीज करनी थी हत्यार खरीदने थे रेवलुशन करना था संग्राम करना था राम प्रसाद बिर्समिल और आश्वाक उल्ला खान रोशन सिंग्ग राजेंद्रनात यह सब पकड़े गए अरेस्ट हुए और सेंटेंस टु डेथ दुर्गा भावी दुर्गा भावी भी एक थी जो कम्यूनिकेट करती थी रेवलुशनरी इसके बीच में वो एक मीडियम थी कम्यूनिकेशन का उसने नारी नारियों को अक्टिवेट करा रेवलुशन में किस तरीके की अक्टिविटीज करवाई नारियों से, महिलाओं से, औरतों से, वो था पोस्टर लगाना लीफलेट डिस्ट्रिब्यूट करना, पर्चे बाटना रेजिंग मनी फॉर दे कोर्ट केसिस, जो कोर्ट में केसिस लड़े जाते हैं रेवलूशनरीज के, उसके लिए पैसा एकठा करना, बंदू के चलाना भी उनका काम था चंदर शेखर आज़ाद, चंदर शेखर आज़ाद जो था वो बच्पन से ही रेवलूशनरी आक्टिविटीज में काफी अग्रसर था मैंने आपको बताया था थोड़ी दिर पहले कि वो एक बच्चे, पंदरा साल के बच्चे ने बोला था कि मेरा नाम अज़ाद है, मेरे पिता का नाम अज़ादी और मेरा घर जेल यह वही आज़ाद है, इसने कसम खाई थी कि यह कभी जिन्दा नहीं पकड़ा जाएगा इसने काकोरी रॉबरी में भी पार्टिसिपेट किया था और बाद में यह जैसे इसने कसम खाई थी कि यह कभी जिन्दा नहीं पकड़ा जाएगा तो इसने अपने आपको अपनी जर्मन मौसर गन पिस्टल से अपने आपको अपने सिर में गोली मारके अपनी जान ली अल्फरिट बाग अलाबाद में 1931 एडी में मूचों पे पताओ देते हुए ये फोटो है चंदर शिकराजाद की अब हम आते हैं revolutionary activities abroad तो revolutionary activities सरफ भारत में नहीं बाहर भी इंडिया के बाहर भी हुई है बहुत से जान अंजान लोग anonymous well known जाने माने well known और अंजान anonymous लोग जो sons and daughters of India थे भारत के बेटे बेटिया मैं बेटे बेटिया इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि जहां पे आप देख रहे हैं कि ये शाम जी कृशना वर्मा है ये बेटे हैं और ये एक भारत की बेटी है मैडम बीका जी कावा तो इसके लिए मैंने भारत के अंजान और चाने पहचाने बहुत सारे लोगों ने freedom struggle में हाथ में भाग लिया इंडिया में भी और अब्राड में भी अभी हम अब्राड की बाते कर रहे हैं और उन्होंने अपने जीवन का सरवच बलिदान दिया दे साइकरिफाइब आइस ब्राइब आइस फ्रीडम ऑफ इंडिया First World War के पहले Indian revolutionaries living in foreign countries became active carried out revolutionary activities England, France, USA सब जगा उन्होंने revolutionary activities करी श्याम जी कृष्णा वर्मा जो कच के रहने वाले थे England में, England में उन्होंने Indian Home Rules Society स्थापित करी उसके अंडर magazine स्टार्ट किया, Indian Socialist to promote the organization named India House उन्होंने इंडिया हाउस को अपना आफिस बनाया Mother Lal Dhingra, Vinayak Saverker Vinayak Saverker जो आपको मैंने पहले बताया है कि उन्होंने बुक लिखी थी और बुक के पब्लिश होने से पहले ही बुक को बैन कर दिया गया वही Vinayak Saverker तो Mother Lal Dhingra, Vinayak Saverker, Madam Bikaji Kama इन्होंने सब ने जॉइन किया इसी organization को इनके organization को, यानि कि शाम जी कृष्णा वर्मा के organization को William Weil William Weil को मार गिराया मोहनलार धिंगरा ने गोली मार के, shot date 1909 नतीजा क्या होना था? Hang to death फासी तो मोहनलार धिंगरा जी को 1909 में फासी की सज़ा दी गए शाम जी कृष्णा वर्मा जो कच के थे, इंग्लेंड में रहते थे वो चले गए Paris France इंग्लेंड छोड़ दिया उन्होंने सावर कर इन्होंने operations इंग्लेंड में संभाले इन्होंने सेलिब्रेट किया Golden Jubilee of 1987 इंडिया's first war of independence उसका नेतीज़ा क्या हुआ? सेलिब्रेट तो कर दिया अरेस्ट हुए 1907-80 में imprisonment हुआ 1902 Madame Bikachi Rustam Kama started newspaper One Day Maatram in Europe Stuart God Germany में 1907 में ये इन्होंने hoist किया मतलब हमारे देश का पहला तिरंगा जो था उसको एक international socialist conference में इन्होंने फेरा दिया आदमी तो आदमी औरते भी बहुत तेज हैं सरदार सिंग राना जो शाम कृष्ण वर्मा के साथी थे उन्होंने रैलीज कंड़क करी पैरिस में अगेंस दे ब्रिटिश ऑप्रेशन ब्रिटिशर्स के अत्याचारों के खिलाफ नतीजा क्या हुआ डिपोर्टेट फ्रम फ्रांस इस तरह के बहुत सारे गिनत अंगिनत जाने माने अंजान रेवलिशनरी बहुत सारे उन्होंने बहुत अक्टिव एफट करे इंडिया की आजादी के लिए इंडिया को लिबरेट करने के लिए इंडिया से बाहर भी उसमसे कुछ जाने पहचाने नाम है तारक नाद्दास लाला हर्द्याल राजा महेंद्र प्रताप अफगानिस्तान बरकुतला बरकतुला रस विहारी घोश चंपक रमन पिल्लै की लेंक लंबी होने के वज़े से पार्ट वन हम यहीं पर एंड करते हैं पार्ट टू हम आपके लिए बहुत ही जल्द लेकर आ रहे हैं इन दे मीन टाइम मेरे को यह पूरा विश्वास है कि आपको यह बहुत इंट्रेस्टिंग लगा होगा तो आप इसको लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा चैहिद